हेलो बच्चों, जब भी आप कुछ सर्च करते हो इंटरनेट पे तो वहाँ पे आप देखते होंगे कि लिखा रहता है डब्लू डब्लू डब्लू, तीन बार लिखा रहता है। क्या आप जानते हो कि इसका क्या मतलब होता है, इसका फुल फॉर्म क्या है और इसका इस्तेमाल क्या है? तो बेसिकली आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे डब्लू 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 के बारे में, Worldwide Web के बारे में, क्योंकि एक ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी, इसीलिए इसको आपको बहुत अच्छे से मैं समझाऊंगा। तो चलिए बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। डब्लू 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 की फुल फॉर्म की अगर हम बात करें तो फुल फॉर्म होता है उसका Worldwide Web, या उसको हम डब्लू थ्री या वेब भी बोलते हैं। आप कंफ्यूज मत होइएगा, अगर कहीं आपको डब्लू थ्री या वेब लिखा हो तो उसका मतलब आप समझ जाइएगा कि क्या होता है, Worldwide Web होता है। आगे भी हम वीडियो में डब्लू थ्री यूज़ करेंगे। W three is a collection of websites और web pages stored in a web server and connected to a local computer through the internet. ये क्या होता है, हमारा वेबसाइट का कलेक्शन होता है जो कि हमारा कहाँ स्टोर होता है, वेब सर्वर पे स्टोर होता है। और कनेक्टेड किससे होता है, लोकल कंप्यूटर से होता है, किसके माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से। जैसे मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको बताया था कि वेब क्लाइंट क्या करता है, रिक्वेस्ट डालता है किसके पास, वेब सर्वर के पास। फिर वेब सर्वर रिक्वेस्ट को फुलफिल करके आउटपुट देता है, है ना। तो इसी तरह से जो हमारा वेब सर्वर है जहाँ पे वेबसाइट्स और डेटा स्टोर्ड है, उसी को हम क्या बोलते हैं, डब्लू थ्री बोलते हैं, Worldwide Web बोलते हैं, जिसको आप एक्सेस कर सकते हैं इंटरनेट की मदद से। बिना इंटरनेट की मदद से आप इसको एक्सेस नहीं कर सकते हैं। आगे चलते हैं। These websites contain text, pages, image, audio, video, E T C. ये जो वेबसाइट होता है ये अलग-अलग तरह का डेटा कने-, अ, कलेक्ट करके रखता है, जिसमें आपको ऑडियो हो सकते हैं, टेक्स्ट हो सकता है, इमेज हो सकता है, वीडियो हो सकता है, ग्राफिक्स होता है, ये सारे चीज़ें उसमें हो सकते हैं। User can access the content from any part of the world over the internet. User इसको दुनिया के किसी भी कोने से अगर उसके पास इंटरनेट है तो वह एक्सेस कर सकता है, उसको इस्तेमाल कर सकता है। Using their device such as computer, laptop, mobile, E T C. User के पास अगर मोबाइल है या लैपटॉप है या कंप्यूटर है तो वो क्या करता है, उसका यूज़ करके क्या कर सकता है, दुनिया के किसी भी कोने से आराम से Worldwide Web को एक्सेस कर सकता है, इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर सकता है और लर्न कर सकता है। तो ये होता है हमारा डब्लू थ्री। अगर हम डब्लू थ्री के कंपोनेंट्स की बात करें तो डब्लू थ्री में टोटल तीन कंपोनेंट्स होते हैं। कितने कंपोनेंट्स होते हैं भैया? तीन कंपोनेंट्स होते हैं। एक होता है हमारा यू आर एल, एक होता है हमारा एच टी टी पी और एक होता है हमारा एच टी एम एल।
यूआरएल का फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर और एचटीटीपी होता है हमारा हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल और एचएमटीपी हमारा और एचटीएमएल हमारा क्या होता है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। तो अगर आपसे पूछे कि हमारे डब्ल्यू थ्री के कितने कंपोनेंट्स हैं, तो भैया तीन कंपोनेंट्स हैं, U R L, H T T P and H T M L. अगर हम इसके फीचर्स की बात करें तो इसमें टोटल चार मेन फीचर्स हैं। जब से सबसे पहला है हमारा open standard and open source. ये हमारा क्या है, ओपन सोर्स है, फ्री अवेलेबल है। दुनिया का कोई भी आदमी अगर उसके पास कंप्यूटर, लैपटॉप या मोबाइल है और इंटरनेट कनेक्शन है तो वो आसानी के साथ उसको क्या कर सकता है, एक्सेस कर सकता है, उससे इंफॉर्मेशन गेन कर सकता है। दूसरा हमारा क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड। ये डिस्ट्रीब्यूटेड टाइप है, मतलब बटा हुआ है, आप आराम से इसको क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। क्रॉस प्लेटफॉर्म, ये क्रॉस प्लेटफॉर्म के हमारे हमें फैसिलिटी प्रोवाइड करता है डब्ल्यू थ्री। उसके बाद हमारा क्या है, हाइपर टेक्स्ट इंफॉर्मेशन सिस्टम है। ये एक तरह का हाइपर टेक्स्ट इंफॉर्मेशन सिस्टम है जिसमें H T M L, C S S का यूज़ करके वेबसाइट्स बनाए जाते हैं और उसमें कंटेंट होता है जिसको आप क्या करते हैं, इंटरनेट की मदद से एक्सेस कर सकते हैं। आप छोटे से इमेज से समझ सकते हैं कि ये हमारा क्या है, डब्ल्यू थ्री है। देख सकते हैं आप, लैपटॉप कनेक्टेड है, यहाँ कंप्यूटर कनेक्टेड है, मोबाइल कनेक्टेड है। आप इस सब डिवाइस से क्या कर सकते हैं, डेटा को एक्सेस कर सकते हैं। तो ये था हमारा डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, जिसको हम Worldwide Web बोलते हैं। तो समरी है वीडियो का कि मैंने आपको आज डब्ल्यू डब्ल्यू थ्री के बारे में बताया, उसके कंपोनेंट्स के बारे में बताया और उसके फीचर्स के बारे में बताया। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।